दोस्तों, computer कीबोर्ड पे जो कीज़ होती है वो अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में नहीं होती है। ऐसा क्यों? ये सवाल आपके मन में भी आया होगा। क्या जिन साइंटिस्ट ने ये कीबोर्ड डिज़ाइन किया था उनको एबीसीडी नहीं आती थी? ऐसा इसका रीज़न है? नहीं, इसका असली कारण क्या है मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और साथ ही में मैं आपको ये भी बताऊँ कि जो पहली hard disc computer की इन्वेंट हुई थी वो बस पाँच एम बी ही डेटा स्टोर कर सकती थी। तो आज के ज़माने में अगर आप एक एम पी थ्री सॉन्ग की साइज़ ले लें तो उसके बराबर की वो hard disc की साइज़ थी। तो ऐसे ही कुछ Interesting Facts अगर आपको जानने हैं तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए सेवन इंटरेस्टिंग computer और Technology के फैक्ट्स लेके आया हूँ। तो चलिए कंप्लीट Technology चैनल पे मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। शुरू करते हैं आज का इंटरेस्टिंग वीडियो। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताऊँ कि आप अगर कंप्लीट Technology चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। और साथ ही में हमारी एक वेबसाइट है जिसके ऊपर ढेर सारे कोर्सेज चल रहे हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, लर्न मोप्रो डॉट कॉम जाकर आप विजिट कर सकते हैं। दैट्स इट. अभी अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। चलिए अब फैक्ट नंबर सात से शुरुआत करते हैं। दोस्तों, अगर 1945 में आप होते और उस ज़माने में आप computer खरीदने का सोचते तो मैं आपको बताऊँ कि computer खरीदने के पहले आपको एक बंगलो खरीदना पड़ता। आप बोलोगे यार computer खरीदना और बंगलो खरीदना इसमें क्या कनेक्शन है? जी हाँ दोस्तों, क्योंकि उस ज़माने में computer इतना बड़ा हुआ करता था कि वो एक छोटे से घर में नहीं बैठ सकता था। सबसे पहला इलेक्ट्रॉनिक computer, उसका नाम था इनियाक, यानी कि electronic numerical integrator and computer. और ये computer इतना बड़ा था कि इसका वजन लगभग 30 टन था। और इसे मैं आसान भाषा में बताऊं तो ये लगभग दो ट्रक के बराबर था। और ये computer 150 किलोवाट तक इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता था। मतलब इतनी इलेक्ट्रिसिटी में आपके घर की बिजली कई दिनों तक चल सकती है। और इसमें लगभग 18,000 वैक्यूम ट्यूब्स यूज की जाती थी। अब वैक्यूम ट्यूब क्या है इसके बारे में आप जरूर जानना चाहोगे। वैक्यूम ट्यूब एक ग्लास ट्यूब होते हैं जिसमें से हवा को निकाला जाता है और उससे वैक्यूम क्रिएट किया जाता है। और ये वैक्यूम ट्यूब स्विचेस और एम्पलीफायर की तरह काम करती थी। इनमें से कई ट्यूब्स हर रोज खराब होती थी, जिसकी वजह से इस बड़े computer को आधे टाइम तो बंद ही रखना पड़ता था। और ऐसा कहा जाता है कि ये computer बिना खराब हुए मैक्सिमम पांच दिन चला था। तो ये था फैक्ट नंबर सात। अब बढ़ते फैक्ट नंबर छह की तरफ, वायरस। दोस्तों मैं उस वायरस की बात नहीं कर रहा हूं जो आजकल आप सुन रहे हैं न्यूज के अंदर। वैसे उसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, अगर आपने नहीं देखा है तो हमारे क्यूरियोसिटी चैनल पे जाके चेक कीजिएगा, या ऊपर आई बटन है उसमें हमने लिंक रख दी है। लेकिन फिलहाल मैं जो बात कर रहा हूँ वायरस की, वो है computer वायरस के बारे में। जी हाँ, computer वायरस एक उस तरह का ही प्रोग्राम है जैसे कि नॉर्मली computer के अंदर प्रोग्राम रहते हैं, लेकिन ये प्रोग्राम computer को डैमेज करने के लिए बनाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, जब ये वायरस आपके computer में एग्जीक्यूट या रन होता है तो ये अपने आप को रिप्लिकेट करता रहता है। लेकिन इस वायरस को पहले आने से रोकने के लिए क्या करना है, ये बात तो आपको जानना बहुत जरूरी है। ये कंटिन्यूसली कनेक्टेड जो वर्ल्ड है, इसमें वायरस फैलने के बहुत सारे जरिए हैं, जैसे कि email, text messages, social media etcetera etcetera. वैसे तो बहुत सारे computer viruses और वॉर्म्स थे और है भी, लेकिन उनमें से एक पुराना computer वॉर्म के बारे में मैं आपको जरूर बताना चाहूंगा, जिसका नाम था आई लव यू। जी हाँ दोस्तों, ये एक ईमेल वॉर्म था, मतलब आपके इनबॉक्स में ईमेल आता था जिसमें सब्जेक्ट लाइन में लिखा होता था आई लव यू और नीचे एक अटैचमेंट रहती थी लव लेटर फॉर यू। और जैसे ही उस अटैचमेंट पे आप डबल क्लिक करते थे तो वो प्रोग्राम एग्जीक्यूट होके वो ऑटोमेटिकली आपके computer के अंदर की फाइल को ओवरराइट कर देता था। और इतना ही नहीं, उस समय में आपके विंडोज एड्रेस बुक में या माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक के एड्रेस बुक में जितने भी ईमेल एड्रेस रहते थे उनको ऑटोमेटिकली आई लव यू नाम का ईमेल सेंड हो जाता था। और ये आई लव यू नाम का computer वर्म आया था साल 2000 में। और अगर आपको कभी आई लव यू सब्जेक्ट का मेल आता है तो ये मत समझना किसी लड़की ने आपको भेजा होगा, तो सतर्क हो जाइएगा इस ईमेल पे क्लिक करने के पहले। ये था फैक्ट नंबर 6। अब बढ़ते फैक्ट नंबर 5 की तरफ। दोस्तों अगर हम hard disc की बात करें तो आपके दिमाग में क्या आता है? hard disc कितनी जीबी की है, कितनी टीबी की है, इतना ही ख्याल आता होगा। लेकिन hard disc से रिलेटेड चौंकाने वाली खबर यह है कि जब पहला hard disc ड्राइव बना था तो उसमें सिर्फ 5 एमबी का स्पेस हुआ करता था दोस्तों, यानी कि आज के जमाने का एक गाना खाली उसमें बैठता था। और ये hard disc आईबीएम द्वारा बनाई गई थी 1956 में और इसका वजन लगभग 1 टन था, जिसमें 5 एमबी का डेटा स्टोर होता है। इसकी कीमत लगभग पचास हजार डॉलर थी दोस्तों। ये था फैक्ट नंबर 5। अब बढ़ते फैक्ट नंबर 4 की तरफ। आप इन दिनों आराम से कोई भी एक्सटर्नल डिवाइस computer को आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ये बात सालों पहले इतनी आसान नहीं थी, क्योंकि computers में हर एक डिवाइस कनेक्ट करने के लिए अलग-अलग पोर्ट्स का इस्तेमाल किया जाता था। जैसे कीबोर्ड के लिए सीरियल पोर्ट हुआ करता था, प्रिंटर के लिए पैरेलल पोर्ट हुआ करता था, और यहां तक आज भी देखेंगे आप तो मॉनिटर के लिए वीजीए पोर्ट अलग से रहता है। और उस जमाने में इतने सारे पोर्ट्स हुआ करते थे और उसकी वजह से ये सारे पोर्ट्स एक साथ कभी-कभी काम भी नहीं कर पाते थे। और ये दिक्कत जो होती थी उसे खत्म करने के लिए बड़ी-बड़ी कंपनीज एक साथ आई और USB पोर्ट का इन्वेंशन हुआ। USB यानी कि यूनिवर्सल सीरियल बस दोस्तों, जो कि एक आसान और एक स्टैंडर्ड एक्सटर्नल डिवाइस कनेक्ट करने का पोर्ट बन गया। और ये इन्वेंशन एक इंडियन ने किया था। 1994 में अजय भट्ट नाम के एक इंटेल एम्प्लॉय, उन्होंने और उनके टीम ने मिलकर USB का इन्वेंशन किया था। और उसके बाद USB 1.0 1996 में इंट्रोड्यूस किया गया था और उसका ट्रांसफर स्पीड लगभग 1.5 MB to 12 MB पर सेकेंड था। आगे की फैक्ट की तरफ बढ़ने के पहले दोस्तों मैं आपको बताऊं कि अगर अब तक के फैक्ट्स आपको अच्छे लगे हैं तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। साथ ही में ऐसे ही फैक्ट्स, ऐसे Interesting facts अगर आपको जानने हैं, आप क्यूरियस हो इसके बारे में, तो हमारा एक और चैनल है जिसका नाम है क्यूरियोसिटी, जो कि आपकी स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है। इसके ऊपर ढेर सारे फैक्ट्स रिलेटेड हमने वीडियोज़ डाले हैं।
आपके मन में भी सवाल आता है कि भाई हमारे आसपास की चीज़ें क्यों होती है, कैसे होती है, उसके पीछे का साइंटिफिक रीज़न क्या है। ये सारी बातें अगर आपको जाननी, डिटेल में जाननी है तो हमने इसके ऊपर बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी अपलोड किए, तो जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है क्यूरियोसिटी चैनल की, आप जाकर विजिट कर सकते हैं। इसे सब्सक्राइब और बेल आइकॉन पे भी क्लिक करके रखिए और साथ ही में इसके ऊपर जितने भी वीडियोस है वो भी आप देख लीजिए। फिलहाल तो अपने नेक्स्ट फैक्ट की तरफ बढ़ते हैं।
अब बढ़ते फैक्ट नंबर तीन की तरफ। जैसे कि मैंने शुरुआत में आपको कहा था कि हमारे कीबोर्ड के ऊपर जो कीज होते हैं वो अल्फाबेट के ऑर्डर में नहीं है। तो चलिए जानते हैं इसका असली रीजन। अब सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि हमारे जो कीबोर्ड के कीज का पैटर्न होता है उसे qwerty keyboard पैटर्न बोला जाता है। जी हाँ, हम हर रोज जो कीपैड यूज करते हैं अपने मोबाइल फोन से और computer में, वो qwerty keyboard होता है। और ये qwerty keyboard का इन्वेंशन क्रिस्टोफर शोल्स ने अठारह सौ अड़सठ में किया था, लगभग आज से डेढ़ सौ साल पहले दोस्तों। और इस qwerty लेआउट में कुछ तो बात होगी जो आज तक हम यूज करते आ रहे हैं। शुरुआत में computer का कीबोर्ड नहीं हुआ करता था, टाइपराइटर पे टाइपिंग किया जाता था। और ये जो टाइपराइटर थे उनकी कीज पियानो कीबोर्ड की तरह थी और उसमें जो लेटर थे उन्हें अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज किया गया था, जैसे कि ए बी सी डी। और ये जो टाइपराइटर्स थे वो एक परफेक्ट मैकेनिकल डिवाइस थे, उनमें बहुत सारे मैकेनिकल लिंकेजेस का इस्तेमाल किया जाता था। और टाइप करते समय इंग्लिश लैंग्वेज में कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो कॉमनली एक साथ आते हैं। अल्फाबेटिकल ऑर्डर कीपैड पे ऐसे अल्फाबेट आजू बाजू में ही प्लेस किए थे जिनका इस्तेमाल इंग्लिश लैंग्वेज में एक साथ और बार बार होता है। हाई स्पीड में टाइप करते समय जब ऐसे अल्फाबेट एक साथ टाइप होते थे तब टाइपराइटर जाम होता था दोस्तों। ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्रिस्टोफर शोल्स ने इन वर्ड को दूर दूर कर दिया और qwerty नाम का पैटर्न डिजाइन कर लिया। और ये कॉम्बिनेशन इतना फेमस हुआ कि बाकी सारी टाइपराइटर कंपनी ने इसे एक्सेप्ट कर लिया और इसी हिसाब से आगे के सभी टाइपराइटर अपने बनाने लगे। और ये असल में तो टाइपराइटर का प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए बनाया गया था, लेकिन ये इतना फेमस हो गया कि आगे चलकर computer के कीबोर्ड में भी यही पैटर्न को कंटिन्यू कर लिया गया। ये तो फैक्ट नंबर तीन। अब बढ़ते फैक्ट नंबर दो की तरफ। अच्छा, आप सभी इंटरनेट तो यूज करते ही है, लेकिन क्या आपको पता है कि इंटरनेट का भी वजन होता है? ये बात जानकर आप जरूर चौंक गए होंगे कि क्या बात कर रहे हो सर, इंटरनेट का भी वजन होता है। जी हाँ मेरे दोस्तों, इंटरनेट का भी वजन होता है। और मैं computer, मोबाइल या लैपटॉप की वजन की बात नहीं कर रहा हूं दोस्तों, मैं डेटा के वजन की बात कर रहा हूं। तो अब आप सोचोगे कि यार इसको मेजर किसने किया है, लेकिन मैं आपको बताऊं कि साइंटिस्ट ने इसे मेजर नहीं किया है, उन्होंने बस इसे कैलकुलेट किया है। और जितनी भी चीजें इंटरनेट पे अवेलेबल है, जैसे कि वेबसाइट, डॉक्यूमेंट्स, वीडियो, ईमेल, इन सभी को हम डेटा बोलते हैं। और इस डेटा का फिजिकल एनर्जी और मास दोनों भी होते हैं। जो भी डेटा स्टोर होता है वो इलेक्ट्रॉन्स की वजह से स्टोर होता है। और जैसे आपने साइंस में पढ़ा ही होगा कि इलेक्ट्रॉन्स का भी वजन होता है दोस्तों, जो कि बहुत कम होता है। इलेक्ट्रॉन का वजन लगभग 9.1 point into ten raise to minus thirty one किलोग्राम होता है। और साइंटिस्ट के हिसाब से 50 केबी का इमेज स्टोर करने के लिए 800 करोड़ तक इलेक्ट्रॉन्स लगते हैं। और कुछ साइंटिस्ट के कैलकुलेशन के अनुसार अगर आप चार जीबी का डेटा मोबाइल में डाउनलोड कर लेते हैं या ऐड कर लेते हैं तो आपके मोबाइल का वजन 0.000 ऐसी 18 बार जीरो के बाद 1 ग्राम से बढ़ेगा। और 2011 में साइंटिस्ट ने पूरे इंटरनेट पे जितना भी डेटा है उसका वजन कैलकुलेट किया था तो वो लगभग 50 ग्राम था। और ये 2011 की बात है दोस्तों, अब तो और भी बढ़ गया होगा। और ये था इंटरनेट से रिलेटेड हमारा फैक्ट नंबर दो। अब बढ़ते हैं फैक्ट नंबर वन की तरफ। और फैक्ट नंबर वन है प्रोसेसर के बारे में, यानी कि computer के दिमाग के बारे में। क्या आपको पता है कि इंटेल के आई सेवन प्रोसेसर के सेकेंड जनरेशन में 100 करोड़ तक ट्रांजिस्टर होते हैं? जी हाँ दोस्तों, 100 करोड़ ट्रांजिस्टर एक छोटे से चिप के अंदर होते हैं जिसे हम microprocessor कहते हैं। और ये microprocessor एक इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट होता है जो कि आपको पता है कि वो computer में प्रोसेसिंग का काम करता है। और इस छोटे से चिप के अंदर बहुत सारे ट्रांजिस्टर, रजिस्टर और डायोड्स होते हैं। और मैं आपको transistors के बारे में बताऊं तो ट्रांजिस्टर एक सेमीकंडक्टर मटेरियल से बना होता है जो कि स्विच या एम्पलीफायर का काम करता है। और क्या आपको पता है कि पहला microprocessor कब इन्वेंट हुआ था? वो हुआ था 1971 में और वो इन्वेंट किया था इंटेल कंपनी ने। उसका नाम था इंटेल 4004, जिसके अंदर लगभग 2300 ट्रांजिस्टर थे। और अभी के प्रोसेसर में लगभग 100 करोड़ ट्रांजिस्टर है दोस्तों। और इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि चीजें कैसे दिन में दिन छोटी होती जा रही है। ये थे सात फैक्ट computer और technology से रिलेटेड दोस्तों।
सो, कैसे लगे दोस्तों computer और technology से रिलेटेड ये Interesting facts? डेफिनेटली आपको पसंद आए होंगे। कमेंट ज़रूर कीजिए, लाइक भी कीजिए और शेयर भी कीजिए अपने दोस्तों के साथ। साथ ही में मेरे जितने भी चैनल्स है उसके नाम स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दी है आपके लिए और मेरी वेबसाइट लर्नमोप्रो डॉट कॉम उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, ज़रूर चेक कीजिएगा अगर आप इंटरेस्टेड हो कुछ नया सीखने के लिए हमेशा। तो सीखते रहिए, सिखाते रहिए, यही हमारा रहेगा हमेशा स्लोगन। अपना ख्याल भी रखिए। Bye bye.